नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है बिहार बोर्ड परीक्षा 2020 के एक नए वीडियो में। दोस्तों, यदि आप इस बार बिहार बोर्ड के परीक्षार्थी हैं तो आपके लिए यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिहार बोर्ड ने जारी किया है सेकेंड डमी एडमिट कार्ड। जी हाँ दोस्तों, द्वितीय डमी एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। आप इसे अपने ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। ये अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये जो है सेकेंड डमी एडमिट कार्ड है जो हमने अभी डाउनलोड किया है। हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि कैसे डाउनलोड करना है, क्या सही है, क्या गलत है, क्या चेक करना है। तो दोस्तों, इसके लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और जो भी मेरे नए साथी हैं, नए भाई बंधु हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी ज़रूर दबा लीजिए, क्योंकि इस तरह का पल पल की खबर हम आप लोगों तक पहुँचाते ही रहते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, इसके लिए आपको अपने कोई भी ब्राउज़र में सर्च करना होगा B S E B B S E B, यहाँ पर देख सकते हैं B S E B inter dot in आपको सर्च करना है। B S E B inter dot in जैसे ही आप सर्च कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक को क्लिक करना होगा B S E B dot inter dot in को, और जैसे ही आप खोलिएगा तो आपका कुछ इस तरह से पेज आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं for download dummy admit card click here, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर अपना जो भी डिटेल्स है वो डाल लीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने पूरी जानकारी इंटर कर लिए हैं और यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको डेट ऑफ बर्थ में डालना होगा। यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले वर्ष, उसके बाद महीना, उसके बाद दिन डालिए, तभी आपका जो है ये ले पाएगा, एक्सेप्ट कर पाएगा, उस नहीं तो एक्सेप्ट नहीं करेगा। यहाँ पर जो है डाउनलोड एडमिट कार्ड पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर देख लीजिए आपका डमी एडमिट कार्ड अवेलेबल हो गया है नीचे में। और नीचे में आप देख सकते हैं पूरी जानकारी है। यहाँ पर हम आपको पूरा डिटेल दिखाते हैं कि आपको क्या चेक करना है। तो यहाँ पर जैसे ही नीचे आइएगा तो आप देख सकते हैं ये पूरा डिटेल आपके सामने है इस स्टूडेंट का। और यहाँ पर देखिए दिशा निर्देश भी है। हम आपको यहाँ पर जो दिखा पूरा दिखा नहीं सकते हैं, ब्लड करके ही दिखाएंगे क्योंकि यह पर्सनल जानकारी है। यहाँ पर जो है आपके स्कूल का नाम रहेगा। आपके स्कूल का नाम में कोई गड़बड़ी तो नहीं है, इसे आप ज़रूर चेक कीजिए। आप अपना नाम चेक कीजिए कि आपका नाम सही है या नहीं है। मम्मी का नाम और यहाँ पर पिताजी का नाम चेक कर लीजिए। आधार नंबर आपका हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपका ही है।
रोल नंबर यहाँ पर चेक कर लीजिए, रोल नंबर और रोल क्रमांक ये अभी आपका नहीं दिखाएगा, जब आपका फाइनल एडमिट कार्ड आएगा उस पर ये शो करेगा। इसके बाद परीक्षा केंद्र का नाम भी अभी नहीं रहेगा, जब आपका फाइनल वाला आएगा तो उस पर शो करेगा। और यहाँ पर देख लीजिए दिव्यांग कोटा से है तो यहाँ पर भी आपका कुछ शो करेगा, तो आप अगर विकलांग नहीं है तो यहाँ पर कोई भी कुछ शो नहीं करेगा। परीक्षा का कोटि आपका रेगुलर से स्टूडेंट हैं आप तो यहाँ पर रेगुलर। मेल चेक कर लीजिए, मेल है या फीमेल है, इसमें कोई गलती नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर विषय के बारे में देख लेते हैं।
सब चीज।
आपको इस विषय का कोड निश्चित रूप से याद कर लेना है। यदि आप पढ़ने में ज़्यादा मेहनत करते हैं और विषय का कोड याद नहीं रखते हैं तो आपका पढ़ना बेकार है। तो इस निश्चित रूप से आप इसे याद ही कर लीजिए। एक सौ एक एन आर बी, एक सौ एक दो जो है एन आर बी, ये जो है एम बी इंग्लिश, यानी कि ये पचास का हिंदी है और ये पचास का इंग्लिश है और ये आपका एक सौ का इंग्लिश है। तो इस कोड को याद रख लीजिए। फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ है। अगर आप बायोलॉजी भी रखे हैं, बायोलॉजी की जगह मैथ हो गया है, तो आप इस तरह से अभी जो है प्रधाना अध्यापक को सूचित कीजिए जो भी कुछ भी गलती है। और यहाँ पर अतिरिक्त विषय अगर आप रखे हैं तो वो भी आपका यहाँ पर शो करेगा, कोड यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद देख लीजिए आपका यहाँ पर जो है टोटल डिटेल यहाँ पर है ही, यहाँ पर दे दिया गया है। अगर कोई भी त्रुटि हो स्पेलिंग में, यहाँ पर देखिए क्या-क्या सुधार होगा। छात्र छात्रा के नाम, माता पिता का नाम और स्पेलिंग में कोई भी त्रुटि हो तो सुधार कर सकते हैं। कोटि, लिंग, विषय, विषय भी आप अभी सुधार कर सकते हैं। फोटो अगर सही है तो फोटो चेक कर लीजिए। यहाँ पर, यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर फोटो मिल जाएगा और नीचे सिग्नेचर, अगर आपका सही है तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर आ जाइए आपका सिग्नेचर, अगर किसी भी प्रकार का इसमें परिलक्षित दिखता है तो आप उससे संबंधित साक्ष्य एवं अपने हस्ताक्षर के साथ डमी प्रवेश पत्र को संशोधन करने के लिए ऑनलाइन आपको करना होगा, या आप कॉलेज को दे देंगे तो प्रधान अध्यापक को अगर दे देते हैं तो उसके यानी कि उसके हस्तागत करना सुनिश्चित होगा, यानी कि उसका जो है सिग्नेचर होगा। और डमी प्रवेश पत्र की दूसरी प्रति शिक्षण संस्थान के प्रधान का हस्ताक्षर एवं मोहर के साथ अपने पास सुरक्षित रख लेंगे रिसीविंग, लेकिन जैसे ही आप स्कूल में जमा कर देंगे सही डिटेल्स के साथ तो वो आपका सुधार कर देंगे। यहाँ पर देख ही लीजिए, विद्यालय के प्रधान यानी कि महाविद्यालय या विद्यालय के प्रधान दिनांक 19 से लेकर के 24 तक की अवधि में छात्र छात्रा के डमी एडमिट कार्ड प्रतिवेदित त्रुटि ऑनलाइन सुधार अनिवार्य रूप से सुनिश्चित करेंगे। तो ये जो काम जो है प्रधान अध्यापक का है, सुधार कैसे करना है, लेकिन क्या-क्या सुधार करना है इसकी जानकारी देना आपका काम है।
और यहाँ पर जो है डेट जो है सुनिश्चित कर दिया है, लेकिन डमी एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने का समय आज से लेकर यानी कि 14 नवंबर से लेकर के 19 नवंबर तक ही है। तो आप इसे निश्चित रूप से डाउनलोड करके चेक कर लीजिए और 19 से 24 तक आपका सुधार होगा। तो इस तरह से मिलेंगे फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। यदि आप इस चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाइए, क्योंकि बिहार बोर्ड से रिलेटेड पल पल की खबर आप लोगों को, को इस चैनल के माध्यम से मिलती ही रहेगी। तो निश्चित रूप से अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।